और जो भी अल्लाह की कुर्बत को नहीं समझते उन्हें खत्म करना।
रिसेंटली faraaz फिल्म रिलीज किया गया है। यह फिल्म पड़ोसी देश बांग्लादेश में हुए आतंकवादी हमले की सच्ची घटना पर आधारित है। आतंकवाद से शुरू हुई faraaz फिल्म की कहानी इंसानियत पर जाकर खत्म होती है। बात करें faraaz फिल्म की स्टोरी की तो यह फिल्म पड़ोसी देश बांग्लादेश के राजधानी ढाका के आर्टिकल्स कैफे पर बंदूकों और ग्रेनेड से लैस पांच आतंकवादियों के धावा बोलने का है। इस आतंकी हमले में आतंकियों ने बेरहम तरीके से बाईस लोगों की जान ले ली थी, जिनमें एक भारतीय महिला भी शामिल था।
इनको लगता है मासूमों को मार के इनको ब्लेसिंग्स मिलते हैं।
पढ़ा लिखा अंग्रेजी बोलने वाला निवरस यानी कि आदित्य रावल इस वहम में जी रहा है कि इस्लाम के मुताबिक काफिरों को मारकर उसे उसे और उसके साथियों को जन्नत नसीब होगी। दूसरी ओर बंधक बना faraaz यानी कि जहान कपूर बंदूक के नोक के डर के बावजूद इस्लामी कट्टरता पर सवाल उठाता है। निबरस जब उससे सवाल पूछता है आखिर तू चाहता क्या है, तो वह जवाब देता है तुम जैसों से अपने इस्लाम को वापस चाहता हो।
तुझे चाहिए क्या यार?
तुम जैसों से अपना इस्लाम वापस चाहिए।
आतंकी faraaz को मुसलमान होने के कारण छोड़ देना चाहते हैं और उसे वहां से अपनी जान बचाकर चले जाने का ऑप्शन भी दिया जाता है, मगर faraaz अपनी भारतीय हिंदू महिला दोस्त और मुस्लिम महिला दोस्त को छोड़कर जाने के लिए राजी नहीं होता है। अपनी जान बचाकर भागने के बजाय वह उन बेरहम आतंकवादियों को बेखौफ होकर सामना करता है। वह लगातार इस्लाम के सच्चे मायनों और मकसद पर आतंक आतंकवादियों को बताता है, बिना इसके परवाह किए कि उसे भी चींटी की तरह हुए मसल सकता है। वह आखिर तक इंसानियत का दामन नहीं छोड़ता और उसे इसकी कीमत अपनी जान को देकर चुकानी पड़ती है। बता दें आपको कि एक डायरेक्टर के रूप में हंसल मेहता उस भयानक रात के रिक्रिएट करने में बहुत ही अच्छी तरीके से कामयाब रहा है। फिल्म शुरू होने से पहले ही आपको बांधने में कामयाब रहती है, क्योंकि हंसल मेहता बिना समय गंवाए दस मिनट में ही अपने मेन स्टोरी पर वापस आ जाते हैं। जैसे जैसे कहानी आगे बढ़ती है, सहिष्णुता बनाम असहिष्णुता और धर्म बनाम कट्टरता की बहस शुरू हो जाती
पहले इंसान बन, बाद में सोचना मुस्लिम होना क्या होता है।
है। क्लाइमेक्स में इंसानियत के कुर्बानी वाला रंग देखकर राहत मिलती है। दूसरी आतंकी घटनाओं की तरह यह सुरक्षा एजेंसी के किसी अफसर को हीरो के रूप में नहीं दिखाया गया है, बल्कि एक आम आदमी, एक आम लड़के के शौर्य और वीरता को दिखाया गया है। हंसल मेहता इस्लाम को लेकर दो अपोजिट विचारधाराओं के बहस को दिखाता है, एक जो जिहाद के नाम पर जान लेने में यकीन करता है और दूसरा जो हिंसा को गलत मानता है। इस फिल्म का टाइटल faraaz है, मगर faraaz का शौर्य और वीरता लास्ट में दिखता है।
इस्लाम खतरे में है।
हमारी आइडेंटिटी हमारे कल्चर से आती है, सिर्फ हमारे रिलीजन से नहीं।